आज मम्मे महिए ना यह पंकीन का फूल का पकोडा बना रही है देखते चलो मम्मु वह देखो पंकीन का कटेदस से प्मकन के पकोडा फ्रेंस आज संडे हैं, आज तिंहादने पंकीन दे करते उले हैं आई है आपका आपका एक हली पंगिंद का पकोड़ा खाती और को थी बच्चों के लिए तो करना ही पड़ता है कि मेरे बेटी तो अनोखाथी जै बात कुछ खाती नहीं है अच्छा लगता है कि पच्चे जो खोलते हैं इसमें तो क्या क्या डाला इसमें क्या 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 ड़ाइस, जो भी क्या डिये हैं, एकुप ग्हल नमक डाविगां hacemos. सेजवन चटनी भी थोड़ा सा कलर के लिए और मैं आप डाल सकते हैं मैंना सेजवन चटनी यह है नौर का थोड़ा सा मैं डालती हूं यह अप्शनल है अगर आपको नहीं पसंद ना डालें थोड़ा पानी देखें ज्यादा पतला मत बनाईएगा सेमी सॉलिड थोड़ा जै जो लोग अंडे निखा देता वो लो क्या करें कोई बात में उसमें थोड़ा गरम पानी डाल दीजिए ना गरम पानी डालना से इकवल टेष्ट आएगा कोई परतो नहीं पड़ता है अ है पंकिन का फ्लावर है हम लोग जो पंकिन बोलते हैं जो कोडु कदु कोडु जो ह भश्वा कररने के लिए आग यह म्याना, सबस्कुलम कैका फ्लावर, प्लावर बनता है, निकम प्लावर के उड़िशा, प्लावर बंगुलम करने लिए याल भश्वार, प्लावर कि खॉर मिला खॉर। कर सकता में, फिर भी मैं कोशिश करती हूँ थोड़ा करने के लिए बस कुछ नहीं इसको यासा ही बैटर में डुबाईए अब समस्लो में उसको करिएगा तो जल जाएगी जब तक रड़नी हो तो इसको फ्राइग करना है अगा थोड़ा थी जब जल दी बहुत जल्दी होट जल जल्दी होट जल्दी करके जल्दी में जल्दी बाद में आज़ाएगी जाता है कोई टाइम नहीं लेता है, इसके अगदम गरम-गरम खाईएगा तो मुझका मज़ा अच्छा लगता है, ठंडा कर देने सुष्का कोई जाली में नहीं, बहुत में निकाल लोंगी, बहुत ही जल्दी हो जाता है, मेरी पासन चुयत, देखियो फेंस ऐसे आप घर प कर्दू का फूल का पकोड़ा, इसमें स्टॉफिंग भी होता है, मैं आपको स्टॉफिंग दिखाऊंगी, आलो का स्टॉफिंग, कीमे का स्टॉफिंग, आप जैसे आपकी चाप दे सकते हो, मेरा किचन काड़न में ये तीन था, इसलिए मैंने बनाया, ज्यादा बड़े- कीमा का स्टॉफिंग भी बनायेगा, वह भी बहुत ही तेस्टी होता है, जो लोग नॉन्वेज नहीं खाते हैं, पनीर का स्टॉफू का स्टॉदिंग भी है, स्टॉफू, तोफू है, पनीर है, उसका दुन चूरा करके, उसके अंदर बरके भी आप बनाजेगा, तो भी अच्छा लगीगा, सोया नागेट्स का जो कीमा तो चूरा जो, नहीं वह अच्छा नहीं बनेगा, उसमें कर सकते हैं, पर मैंने कभी कोशिश की नहीं है, इन कोशिश करूंगी, तो आपको दिखाऊंगी, यह है, कद्दू का फूल का पकोड़े, आप भी बनाये, कुछ नहीं है, एक चम्ची चावल काटा और एक चम्ची बेसल, उसमें थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा हेजोन कटनी और एक अंडा, अगर अंडा नहीं खाते हैं, थोड़ा गरम पानी करके डालेगा, उतना ही क्रिस्पी होगा, उसमें कोई हड़न फॉस रूल नहीं है, कि का अंडाई डलना है, अब देखें, कैसा हुआ है, आप भी बनाएं खाया, और मुझे जरूर कमेंट्स में बताइएगा, और हमारा चैनल बरोडियंस ड्रीम, और बना के खायेगा, और हमारा चैनल बरोडियंस ड्रीम वर्ल को थोड़ा सपोर्ट करें, आप का शिर्वर द देखें तो एक लाइक, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बस इतना ही हम विभीनती करते हैं, आपका दिन अच्छा हो, शुब हो, गौड ब्लोस्तिय। और नमस्ते.